नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसे कि दोस्तों आपको सभी को पता है कि जो CTET की एग्ज़ाम है वो जल्द ही होने वाली है और उसी को देखते हुए दोस्तों यहाँ वीडियो लाया हूँ। इसमें बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के 30 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह है। इसमें आपको पता चल जाएगा दोस्तों, यदि आप एग्जाम में बैठे हुए हो और आपके सामने इस तरह के 30 प्रश्न आ गए तो आपको पता चल जाएगा दोस्तों इस वीडियो में कि आप जो बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र है जो अभी तक आपने पढ़ा है वो किस प्रकार से पढ़ा है, आपको 30 नंबर में से कितने नंबर आ सकते हैं। ये एक प्रैक्टिस सेट है दोस्तों, क्योंकि टाइम बहुत कम बचा है इसलिए मैं ज़्यादा समय ना लेते हुए प्रश्न और उसके आंसर बताऊँगा। यदि आप उस समय में यदि उसका आंसर ना दे पाएँ दोस्तों तो वीडियो को थोड़ा सा पुश कर लीजिएगा, उसके बाद आप उसका आंसर दीजिएगा। मैं कुछ प्रश्नों को समझाऊंगा, कुछ को नहीं समझाऊंगा दोस्तों, क्योंकि टाइम बहुत कम बचा है। और यदि आपको दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर कर दी, कर दीजिएगा। और ऐसे ही दोस्तों यदि प्रैक्टिस सेट चाहिए तो मेरे कमेंट्स में बताइएगा, मैं इसका अगला भाग भी लेकर आऊँगा। तो वीडियो को शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, मानसिक गणनाओं को प्रयोगात्मक ढंग से निष्पादित करके समस्याओं का समाधान करना है स्मृति कौशल, प्रत्यक्षीकरण, रुचि या फिर शारीरिक क्रियाशीलता। इसका राइट आंसर है मानसिक गणनाओं को प्रयोगात्मक ढंग से निष्पादित करके समस्याओं का समाधान करना स्मृति कौशल कहलाता है। अगला प्रश्न है, यदि आपकी कक्षा में एक छात्र की भाषा दोषयुक्त है तो आप किसी सामान्य छात्र की तुलना में उसमें क्या पाएंगे? क्या पाएंगे दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प हैं, इसमें से आपको बताना है। मैं इसका डायरेक्ट आंसर बताऊंगा। इसका राइट आंसर होगा, यदि कक्षा में एक छात्र की भाषा दोषयुक्त है तो किसी सामान्य छात्र की तुलना में उसका अपने स्वर यंत्रों पर नियंत्रण नहीं है। इसका राइट आंसर होगा पहला, उस छात्र का अपने स्वर यंत्रों पर नियंत्रण नहीं है। अगला प्रश्न है, किसी बालक में चिंतन की योग्यता उसके सफल जीवन का मूल आधार है, यहाँ कथन किसका है? जीन पियाजे, क्रो एंड क्रो, हरलॉक या फिर स्किनर का। इसका राइट आंसर है क्रो एंड क्रो के अनुसार किसी बालक में चिंतन की योग्यता उसके सफल जीवन का मूल आधार है। इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों दूसरा रहेगा। अगला प्रश्न है, किसी छात्र में किशोरावस्था के बाद तीव्र विकास होता है, अमूर्त चिंतन संबंधी योग्यताओं का, तर्क संबंधी योग्यताओं का, पठन संबंधित योग्यताओं का या फिर इन सभी का। तो राइट आंसर होगा किसी छात्र में किशोरावस्था के बाद तीव्र विकास होता है, यहाँ छात्र की अमूर्त चिंतन संबंधी योग्यताओं को प्रदर्शित करता है। अगला प्रश्न है, बाल केंद्रित शिक्षा के पाठ्यक्रम के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? चार विकल्प है दोस्तों, इसमें से बताना है कि कौन सा कथन सही नहीं है बाल केंद्रित शिक्षा के पाठ्यक्रम में। मैं चार विकल्प नहीं पढ़ूंगा, मैं डायरेक्ट इसका आंसर पर टिक करूंगा दोस्तों। आप वीडियो को पोस्ट करके चार विकल्प अच्छे से पढ़िएगा, उसके बाद इसका सही आंसर बताइएगा। तो इसका राइट आंसर होगा पाठ्यक्रम बनाते समय शिक्षक की आवश्यकताओं एवं विद्यालय में उपलब्ध सुविधाओं का ध्यान रखना सॉरी ध्यान रखा जाना चाहिए। यहाँ बाल केंद्रित शिक्षा के पाठ्यक्रम के संदर्भ में सही कथन नहीं है। अगला प्रश्न है, आप अपनी कक्षा में से 10 छात्रों को चुनकर 3 माह तक उनमें होने वाले विकास का अध्ययन करते हैं, तो आपके द्वारा किए गए अध्ययन में निम्नलिखित में से क्या सत्य हो सकता है? क्या सत्य हो सकता है दोस्तों? आपके द्वारा किए गए अध्ययन में आपके सामने चार विकल्प हैं, इसमें से आपको सही विकल्प का चयन करना है। इसका राइट आंसर होगा, यदि कक्षा में, यदि कक्षा के 10 छात्रों को 3 माह तक अलग रखा जाता है तो उनका विकास कक्षा के अन्य छात्रों की अपेक्षा अलग होगा। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों तीसरा। अगला प्रश्न है, वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे अपने साथी समूह के सक्रिय सदस्य कब होते हैं? पूर्व बाल्यावस्था में, बाल्यावस्था में, किशोरावस्था में या फिर प्रौढ़ावस्था में? इसका राइट आंसर होगा वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे अपने साथी समूह के सक्रिय सदस्य किशोरावस्था में होते हैं। अगला प्रश्न है, आपकी कक्षा में एक बालक बड़ों से तू तड़ाक करके बोलता है। बालक के इस विशिष्ट व्यवहार को दूर करने के लिए आप क्या उपाय करेंगे? क्या उपाय करेंगे दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प हैं, इसमें से आपको बताना है। तो इसका सही आंसर होगा, आपको सभी को पता होगा दोस्तों कि सामान्य तौर पर बालकों में जब अशिष्ट व्यवहार परिलक्षित होता है तो उसे अनुशासित तरीके से सुधारने की कोशिश की जाती है। उसे इस व्यवहार से अवगत कराया जाता है कि अपने से बड़ों को आप कहकर संबोधित किया जाए वह अनुशासित शब्दों का चयन करना चाहिए, क्योंकि दंडात्मक क्रिया से बालकों में व्यवहारिक सुधार नहीं लाया जा सकता। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा चौथा, आप बालकों को आप कहकर संबोधित करने लगेंगे। अगला प्रश्न है, समाजीकरण की प्रक्रिया में अनुकरण को उपयोगी तथा विकासात्मक बनाने के लिए आवश्यक तत्व है परिवार एवं पड़ोस, गांव एवं शहर, देश एवं राजनीति या फिर परिवहन एवं संचार साधन। चार विकल्प है दोस्तों, इसमें से आपको सही विकल्प का चयन करना है। बहुत ही सरल प्रश्न है, आपको इसका आंसर सभी को पता होगा। इसका राइट आंसर होगा समाजीकरण की प्रक्रिया में अनुकरण को उपयोगी तथा विकासात्मक बनाने के लिए परिवार एवं पड़ोस एक आवश्यक तत्व है, क्योंकि इन तत्वों के अभाव में समाजीकरण की प्रक्रिया पूरी नहीं होती है। अगला प्रश्न है, अधिगम प्रक्रिया में अभिप्रेरणा कार्य करती है। जो अधिगम प्रक्रिया है दोस्तों उसमें अभिप्रेरणा का कार्य क्या होता है, ये आपको इस प्रश्न में बताना है। चार विकल्प है दोस्तों आपके सामने, इसमें आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो इसका राइट आंसर होगा अधिगम प्रक्रिया में छात्रों में सीखने के प्रति रुचि का विकास करने का अभिप्रेरणा कार्य करती है। अगला प्रश्न है, शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में शिक्षक को सिखाने के लिए किस सिद्धांत की जानकारी होना आवश्यक है? किस सिद्धांत की जानकारी होना आवश्यक है दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प हैं, इसमें से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो इसका राइट आंसर है, इससे पाठ्यवस्तु को सरल तरीके से समझाने में सहायता मिलती है, क्योंकि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में एक कुशल शिक्षक वही माना जाता है जो सरल तरीके से समझाने की क्षमता रखता हो। अतः शिक्षण प्रक्रिया में शिक्षक को चाहिए कि वह सरल सिद्धांत के माध्यम से बालकों में ज्ञान का प्रसार करे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से अधिगम का कौन सा सिद्धांत यह बताता है कि जब कुछ पढ़ाया जाए अथवा कुछ सीखने के लिए कहा जाए तो उसे अपने समग्र रूप में ही बच्चों के सामने प्रस्तुत किया जाए। यहाँ कौन सा सिद्धांत है दोस्तों, आपको बताना है। अंतर्दृष्टि या सूझ का सिद्धांत, सक्रिय अनुबंध सिद्धांत, अनुकरण सिद्धांत या फिर प्रयास एवं त्रुटि सिद्धांत। इसका राइट आंसर है यहाँ अंतर्दृष्टि या सूझ का सिद्धांत है। कमेंट्स में बताना दोस्तों कि यहाँ सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्या प्रतिभाशाली बालक का गुण नहीं है? विशाल शब्दकोश, सुस्त मानसिक प्रक्रिया, सामान्य ज्ञान की श्रेष्ठता या फिर दैनिक कार्यों में विभिन्नता। इसका राइट आंसर है जो प्रतिभाशाली बालक का गुण नहीं है वो सुस्त मानसिक प्रक्रिया है, क्योंकि प्रतिभाशाली बालकों में सीखने की क्षमता प्रबल होती है, वहाँ विविध दृष्टिकोण से दैनिक कार्यों का संपन्न करता है और उसके पास विशाल शब्दकोश होते हैं और उसकी मानसिक प्रक्रिया तीव्र होती है, ना कि सुस्त मानसिक प्रक्रिया। अगला प्रश्न है, बच्चों में सीखने के लिए आवश्यक नियम है कौन सा? बच्चों में सीखने के लिए आवश्यक नियम है बहुप्रतिक्रिया नियम, रटने का नियम, तत्परता का नियम या फिर व्यवस्थित अधिगम प्रक्रिया का नियम। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों, बच्चों में सीखने के लिए तत्परता का नियम आवश्यक है, क्योंकि एक प्रतिभावान बालक नवाचार कार्यों को जानने व समझने के लिए हमेशा उत्सुक रहता है, उसे जानने के लिए हमेशा तत्पर रहता है, इसलिए तत्परता का नियम सीखने के लिए आवश्यक है। अगला प्रश्न है, आपकी कक्षा में दो छात्र नेत्रहीन हैं, उनको पढ़ाने के लिए आप निम्न में से किस लिपि का प्रयोग करेंगे? किस लिपि का प्रयोग करेंगे दोस्तों? आपको सभी को पता होगा, ब्रेल लिपि, सामान्य लिपि, हिंदी की सामान्य लिपि या फिर ब्रह्मा लिपि। इसका राइट आंसर है, आपकी कक्षा में दो छात्र नेत्रहीन हैं, उनको पढ़ाने के लिए आप ब्रेल लिपि का प्रयोग करेंगे। कमेंट में बताइएगा दोस्तों इसके प्रतिपादक कौन है, ये जरूर मेरे कमेंट्स में बताइएगा। जो ब्रेल लिपि है इसके प्रतिपादक या फिर आविष्कारक कौन है, ये कमेंट्स में मुझे जरूर बताइएगा। अगला प्रश्न है, यदि आप कक्षा सात के कक्षा अध्यापक हैं और आपकी कक्षा में नीरज एक दृष्टिबाधित छात्र है तो आप नीरज की किस प्रकार से सहायता करेंगे? किस प्रकार से सहायता करेंगे दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प हैं, इसमें से आपको सही विकल्प का चयन करना है। वीडियो को पुश कर लीजिएगा, अच्छे से चार विकल्प पढ़ लीजिएगा, उसके बाद आपको सही आंसर देना है। तो इसका राइट आंसर होगा, आपको नीरज के साथ कक्षा में सामान्य रूप से व्यवहार किया जाना चाहिए और श्रव्य सीडी के माध्यम से सहायता उपलब्ध कराई जानी चाहिए। अगला प्रश्न है, प्रश्नों के कई प्रकार होते हैं, पौधे एवं जानवरों में चार अंतर बताइए। यहाँ प्रश्न किस प्रकार के प्रश्न का उदाहरण है? लघु उत्तरीय प्रश्न, वस्तुनिष्ठ प्रश्न, अति लघु उत्तरीय प्रश्न या फिर इनमें से कोई नहीं। आपको पता ही है दोस्तों कि पौधे एवं जानवरों पे आप यदि चार अंतर बताएंगे तो आपको समथिंग पचास शब्द तो लग ही जाएंगे आपको इसके अंतर बताने में। और आपको सभी को पता होगा दोस्तों पचास से अधिक शब्द हुए या पचास शब्द हुए तो कौन से प्रश्न की कैटेगरी में आएगा, तो वहाँ लघु उत्तरीय प्रश्न का उदाहरण है यहाँ पर, क्योंकि ये पचास प्रश्न समथिंग इसके हो जाएंगे, पचास प्रश्न से कम ये अंतर आप नहीं बता पाएंगे, तो इसलिए इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों पहला होगा लघु उत्तरीय प्रश्न का ये उदाहरण है। अगला प्रश्न है, संवेग के संबंध में मूल प्रवृत्तियों की संख्या होती है, कितनी होती है? दस, ग्यारह, चौदह या फिर बीस। सरल प्रश्न है, आपको सभी को इसका आंसर पता होगा। तो संवेग के संबंध में मूल प्रवृत्तियों की संख्या चौदह होती है। अब कौन कौन सी होती है दोस्तों? भय, वात्सल्य, घृणा, कामुकता, क्रोध, दुख, आत्महीनता, आत्माभिमान, अधिकार भावना, भूख, आमोद, कृतिभाव, आश्चर्य और एकाकीपन। ये चौदह प्रकार की दोस्तों मूल प्रवृत्तियां होती हैं। इनको अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा, एक बार याद कर लीजिएगा तो याद हो जाएगा। बहुत सारे बच्चों को ये चौदह प्रवृत्तियां याद होगी। और ये किसने दी दोस्तों, ये मेरे कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगला प्रश्न है, पियाजे के अनुसार पूर्व क्रियात्मक अवस्था में बच्चे अपनी सुरक्षा नहीं कर सकते, यहाँ अयोग्य किन कारकों का परिणाम है? किन कारकों का परिणाम है दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प हैं, इसमें से आपको बताना है। तो इसका सही आंसर है, पियाजे के अनुसार पूर्व क्रियात्मक अवस्थाओं में बच्चे अपनी सुरक्षा नहीं कर सकते, यहाँ अयोग्यता विचारों की परिवर्तनहीनता कारकों का परिणाम है। अगला प्रश्न है, आपकी कक्षा में साठ बच्चे हैं जिनमें दस बच्चों की बुद्धि, बुद्धिलब्धि सत्तर से कम है, तो आप उन छात्रों को किस समूह में रखेंगे? किस समूह में रखेंगे दोस्तों आप? प्रतिभाशाली छात्र में, पिछड़े छात्र में, क्षीण बुद्धि वाले छात्र में या फिर सृजनशील छात्र में। आपके सामने चार विकल्प है दोस्तों, इसमें से आपको बताना है। इसका राइट आंसर होगा, जिन बच्चों की बुद्धि लब्धि सत्तर से कम है उसे क्षीण बुद्धि वाले छात्रों की श्रेणी में रखा जाता है, क्योंकि ऐसे छात्रों में सोचने समझने की क्षमता कमजोर होती है। अगला प्रश्न है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में निम्नलिखित में से किसका मूल्यांकन नहीं किया जाना चाहिए? किसका मूल्यांकन दोस्तों नहीं किया जाना चाहिए? सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में आपके सामने चार विकल्प हैं, इसमें से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो इसका राइट आंसर होगा छात्रों की सामाजिक आर्थिक स्थिति का मूल्यांकन नहीं किया जाना चाहिए। अगला प्रश्न है, वाइगोत्स्की का सिद्धांत आधारित है किस पर आधारित है? समाज और संस्कृति पर, समाज और विद्यालय पर, विद्यालय और शिक्षक पर, या फिर अभिभावकों और शिक्षार्थी पर। इसका राइट आंसर है वाइगोत्स्की का सिद्धांत समाज और संस्कृति पर आधारित है। अगला प्रश्न है, आदिवासी जाति की छात्राओं के शिक्षण में आने वाली प्रमुख समस्या है कौन सी दोस्तों प्रमुख समस्या? आदिवासी जाति की छात्राओं के शिक्षण में आने वाली सुविधाओं की अपर्याप्तता, उनका उच्च सामाजिक स्तर, उनका मजबूत आर्थिक स्तर, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा आदिवासी जाति की छात्राओं के शिक्षण में आने वाली प्रमुख समस्या सुविधाओं की अपर्याप्तता है। इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों पहला वाला होगा। अगला प्रश्न है, जिन पियाजे के नैतिक विकास सिद्धांत की परायत नैतिक अवस्था में निहितार्थ है या फिर इसका क्या तात्पर्य है, आपको ये बताना है। चार विकल्प है आपके सामने, इसमें से आपको सही विकल्प का चयन करना है। इसका राइट आंसर होगा जिन पियाजे के नैतिक विकास सिद्धांत की परायत नैतिक अवस्था का तात्पर्य है कि इस अवस्था में बालक सत्तावादी वातावरण में पूरी तरह से डूबा हुआ होता है। इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों दूसरा होगा। अगला प्रश्न है, बालक में चिंतन तथा तर्क का उद्देश्य है क्या है दोस्तों? समस्या को जटिल बनाना, संवेग को समाप्त करना, समस्या का समाधान करना, या फिर संज्ञान का अंत करना। इसका राइट आंसर होगा बालक में चिंतन तथा तर्क का उद्देश्य समस्या का समाधान करना है, क्योंकि समस्याओं का समाधान करने के लिए बालक चिंतन व तर्क शक्ति को बढ़ाने की कोशिश करता है और चिंतन एवं तर्क ऐसे माध्यम हैं जिसके जरिए समाधान ढूंढने की कोशिश की जाती है। अगला प्रश्न है, मौखिक रूप से सीखने की अक्षमता है अफेक्जमा में, डिसलेक्सिया में, अग्रेफिया में या फिर डिसग्राफिया में। इसका राइट आंसर है मौखिक रूप से सीखने की अक्षमता अफेक्जमा में पाई जाती है। इससे पीड़ित छात्र मौखिक रूप से सीखने व अपने विचारों को अभिव्यक्त प्रदान करने में कठिनाई का अनुभव करते हैं। अगला प्रश्न है, औपचारिक शिक्षण से तात्पर्य है। जो औपचारिक शिक्षण है दोस्तों, इससे क्या तात्पर्य है? आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको बताना है। इसका राइट आंसर होगा औपचारिक शिक्षण से तात्पर्य जिसमें शिक्षार्थी किसी अनुशासनात्मक वातावरण में नियम व सिद्धांत सीखता है, यहाँ औपचारिक शिक्षण से तात्पर्य है। अगला प्रश्न है, किस मनोवैज्ञानिक ने व्यवहार का यह समीकरण दिया? व्यवहार बराबर कार्य, व्यक्तित्व और वातावरण। यह जो समीकरण है दोस्तों, ये किस मनोवैज्ञानिक ने दिया? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। टालमैन ने, लेविन ने, डुवी ने या फिर थार्नडाइक ने? इसका राइट आंसर है यह समीकरण लेविन ने दिया था। याद रखिएगा दोस्तों, मोस्ट आईएमपी प्रश्न है। अगला प्रश्न है, प्राइमरी स्तर पर छात्रों को मातृभाषा में पढ़ाना बेहतर होता है क्योंकि इससे क्या होता है दोस्तों? इससे आपके सामने चार विकल्प हैं, इसमें से आपको सही विकल्प का चयन करना है। इसका सही आंसर होगा प्राइमरी स्तर पर छात्रों को मातृभाषा का ज्ञान होना अति आवश्यक है क्योंकि इससे बच्चों की पढ़ाई स्वाभाविक वातावरण में होती है। इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों पहला होगा। अगला और लास्ट प्रश्न है, यदि एक 12 वर्ष के बालक की मानसिक आयु केवल 10 है तो शिक्षक को क्या करना चाहिए? क्या करना चाहिए दोस्तों? आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, इसमें से आपको बताना है। वीडियो को पुश कर लीजिएगा, चार विकल्प पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ही आप इसका सही आंसर बताइएगा। इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों, शिक्षक को जब तक कि उसका ठीक से परीक्षण ना कर ले शिक्षक, जब तक कोई भी अंतिम निर्णय ना ले, इसका ये सही आंसर होगा तीसरा वाला। तो दोस्तों आज के तीस प्रश्न यहीं पर समाप्त होते हैं। आज का वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ हमारे कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा, और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूले, और कमेंट्स में मुझे जरूर बताइएगा दोस्तों कि आगे भी आपको ऐसे वीडियो चाहिए तो मैं जल्दी जल्दी दोस्तों ऐसे वीडियो बना दूंगा। तो यदि अभी तक दोस्तों मेरे चैनल को आपने subscribe नहीं किया है तो subscribe भी कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को दबाइए जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। धन्यवाद।